स्कैनर, इसका उपयोग टेक्स्ट या चित्र को डिजिटल रूप में परिवर्तित करने के लिए होता है। इन स्कैनर चित्रों का उपयोग भिन्न भिन्न क्षेत्रों में किया जा सकता है। इन स्कैन किए गए चित्रों को मेमोरी या सीडी डीवीडी में सुरक्षित रखा जा सकता है। माइक्रोफोन, इस डिवाइस का प्रयोग किसी भी वॉयस को रिकॉर्ड करने में होता है। किम बॉल टैग रीडर, ये एक छोटा सा कार्ड होता है जिसमें होल्स पंच के रहते हैं। जैसे किसी शॉप में कपड़े में एक कार्ड लगा रहता है जिसे खरीदने के बाद निकाल दिया जाता है और कंप्यूटर केंद्र में प्रोसेसिंग के लिए भेज दिया जाता है। स्पीच रिकग्निशन सिस्टम, यह माइक्रोफोन या टेलीफोन द्वारा बोले गए शब्दों के सेट को पकड़कर ध्वनि में परिवर्तित करने की क्रिया है। रिकग्नाइज्ड शब्दों को कमांड और नियंत्रण डाटा प्रविष्टि और डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। स्पीच रिकग्निशन सिस्टम बोले हुए शब्दों को मशीन में पढ़ने लायक इनपुट में बदल देता है। इसका उपयोग वॉयस डायलॉग, सरल डाटा प्रविष्टि, स्पीच से टेक्स्ट प्रोसेसिंग और एयरप्लेन कॉकपिट में होता है। जो व्यक्ति कंप्यूटर इनपुट के लिए अपने हाथों का प्रयोग नहीं कर पाते, वे स्पीच रिकग्निशन सिस्टम के सहायता से कंप्यूटर पर कार्य कर सकते हैं। टच स्क्रीन, यह एक इनपुट डिवाइस है। जब हम इस स्क्रीन को स्पर्श करते हैं तो यह पता लगा लेता है कि हमने इसे कहाँ पर स्पर्श किया है। इसका प्रयोग बैंकों में एटीएम तथा सार्वजनिक सूचना केंद्र में स्क्रीन पर उपलब्ध विकल्पों का चयन करने के लिए किया जाता है और इसका उपयोग संगीत सुनने के लिए किया जाता है। जॉयस्टिक, यह एक इनपुट डिवाइस है। इसका उपयोग वीडियो तथा कंप्यूटर गेम खेलने में होता है और इसकी भी कार्यप्रणाली ट्रैक बॉल की तरह होती है। केवल बॉल की जगह इसमें एक स्टिक लगी होती है और यह स्टिक बॉल को कंट्रोल करती है। ट्रैक बॉल, यह माउस का ही एक विकल्प है। इसके ऊपर एक बॉल होती है जिसे हाथ से घुमाकर पॉइंटर की दिशा में परिवर्तन किया जाता है। मुख्यतः इसका उपयोग चिकित्सा के क्षेत्र में किया जाता है। साथ ही इसे कैड तथा कैम में भी प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा माउस तथा कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइसेज है।